Hello friends, Competition Community के SSC, CGL और CHSL प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं जनरल साइंस में हमारे SSC, CGL, CHSL का प्रैक्टिस सेट नंबर 2। इसके पहले हमने फर्स्ट और सेकंड को ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है। आज हम केमिस्ट्री के कुछ questions को कवर करेंगे, तो जिसमें कि सबसे पहले क्वेश्चन देखिए, पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो जो जो आप यहाँ पे एटॉमिक थ्योरी है, एटॉमिक थ्योरी याद रखेंगे, डाल्टन का जो परमाणु सिद्धांत है ये बहुत फेमस है, तो option B is the right answer. ठीक है, इसमें कि न्यूट, ये तो आपका पास्कल जो है प्रेशर या दाब से रिलेटेड है, न्यूटन का इसमें कि खासकर उनका फिजिक्स के सेक्टर में ज़्यादा योगदान था। ठीक है, इवन हम देखते हैं कि यहाँ पे एवोगैड्रो जो है एक नंबर्स होता है, तो option B is the right answer. Question, next question देखते हैं, न्यूक्लियस की द्रव्यमान संख्या। ठीक है, मास नंबर ऑफ न्यूक्लियस ये क्या होता है? सदा उसकी परमाणु क्रमांक से कम होता है, सदा उसके परमाणु क्रमांक से अधिक होता है, या फिर सदा उसके परमाणु क्रमांक के बराबर होता है, या उसके परमाणु क्रमांक से अधिक और उसके बराबर होता है। ठीक है, तो इस केस में यहाँ पे याद रखना सदा उसके परमाणु क्रमांक से अधिक होता है, तो option B is the right answer. ठीक है, यहाँ पे इस क्वेश्चन को थोड़ा सा आपको समझना था। अब यहाँ पे देखिए थर्ड क्वेश्चन है ना, इसमें दिया है कि किसी तत्व के रासायनिक गुण निम्नलिखित में से कौन तय करता है। तो किसी भी एट, जो एलिमेंट होता है उसके एटम में जब हम देखते हैं उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, उसमें जो इलेक्ट्रॉन अलग-अलग ऑर्बिट में यहाँ पे रहते हैं, ये इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, किसी भी एलिमेंट का रिएक्टिविटी या उसके कितना उसका जो फिजिकल प्रॉपर्टीज है, केमिकल प्रॉपर्टीज है, खासकर केमिकल प्रॉपर्टी डिसाइड करते हैं। तो प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन या उपरोक्त सभी जब भी कहा जाए, पहली बात तो ये तीनों क्या है, बेसिक पार्टिकल्स है, मूलभूत कण है। तो यहाँ पे क्या देखते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक की संख्या जो है इसका डिसाइड करता है कि रासायनिक गुण उसमें कैसे होंगे। ठीक है, तो ऑप्शन क्या है यहाँ पे, B is the right answer. एक परमाणु के तीन आधारभूत अवयव कौन-कौन से हैं? ठीक है, आधारभूत basic fundamental particles proton, neutron, ions, तो ये फर्स्ट सेकंड तो ठीक है, लेकिन ये नहीं है। प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन, यही इसका सही आंसर है। ठीक है, बाकी जो है रॉन्ग ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में भी देखिए यहाँ पे कार्बन का परमाणु क्रमांक 6 है और उसका परमाणु भार 12 है, इसके नाभिक में कितने प्रोटॉन होते हैं? तो प्रोटॉन के लिए हम क्या देखते हैं, यहाँ पे हम यहाँ पे इसका एटॉमिक नंबर लिखते हैं, इधर इसमें एटॉमिक जो है मास लिखते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मान लो हम क्या देखते हैं, तो इसको माइनस जब करेंगे तो ये होता है 12 माइनस सिक्स इक्वल टू सिक्स। तो ऑप्शन क्या है आपका, परमाणु क्रमांक है, उसका परमाणु भार तो उसमें नाभिक में कितने प्रोटॉन होंगे, तो जितने यहाँ पे याद देखते हैं उसका परमाणु क्रमांक होगा यहाँ पे, ये आपका उसका जो है उतना जो है आपका क्या होगा, प्रोटॉन होगा। ठीक, तो option A is the right answer. Next question देखते हैं हम, यहाँ पे देखते क्या है, रेडियोधर्मिता की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड ने, हेनरी बेकरल ने, रोएंटजन ने, आइंस्टीन ने। तो रदरफोर्ड का जो है अपना क्या है, इसमें भी उनका जो है थ्योरी आया था, ठीक है, एटम्स को समझाने में, यानी उनके स्ट्रक्चर को समझाने में। हेनरी बेकरल जो है, इन्होंने सबसे पहले रेडियो एक्टिविटी की खोज की थी। रेडियो एक्टिविटी की खोज करने के बाद इसे, इसमें जो लाइक जो एमिशन होता है गैस का, ठीक है, जैसे उसे हमने कहा, क्या कहा था, गामा किरण कहा था। ये गामा किरण किसने कहा था? गामा किरण बताया था मैडम क्यूरी ने। तो मैडम क्यूरी ने जिसे गामा किरण कहा, उसे एक समय में बैकरल ने, हेनरी बेकरल ने क्या कहा था, उसे बैकरल किरणें कहा था, बैकरल रेस कहा था, ठीक है। तो याद रखना हेनरी बेकरल है। रोएंटजन जो है एक फर्स्ट ऐसे साइंटिस्ट थे जिन्होंने एक्स किरण की खोज की थी, एक्स किरण का खोज किया था, तो ये नहीं है। आइंस्टीन का योगदान इसमें नहीं है, ठीक है, रेडियोधर्मिता से संबंधित में, ठीक है। उनका जो है equal to M C square आप जानते हैं, बहुत फेमस जो है इक्वेशन है। गामा किरणें क्या होती हैं? जब भी किसी भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट किसी में भी पड़ा हुआ है तो अपना जो है इस प्रकार का जो है हमेशा गामा किरणें इससे निकलते रहती हैं। तो ये जो गामा किरणें निकल रही हैं ये क्या होती हैं? किसी भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट को स्थायित्व प्रदान करती हैं, स्टेबिलिटी प्रदान करती हैं। तो गामा किरणों का एमिशन में देखिए ऑप्शन देखिए, बाह्य अंतरिक्ष से आने वाले आवेशित कण नहीं है, ठीक है, या फिर जो कॉस्मिक रेस उसे हम कह सकते हैं, ठीक है, बाह्य अंतरिक्ष से आने वाले को हम कॉस्मिक रे कहते हैं। बाह्य अंतरिक्ष से आने वाले अनावेशित उच्च ऊर्जा युक्त किरणें नहीं, रेडियो एक्टिव पदार्थों द्वारा उत्सर्जित उच्च ऊर्जा युक्त किरणें और रेडियो एक्टिव पदार्थों द्वारा उत्सर्जित अनावेशित कण। तो यहाँ पे अनावेशित तो नहीं है, आवेशित होता है, इसलिए हम क्या देखते हैं, ये क्या है, ऑप्शन सी क्या है, इसका राइट आंसर है। परमाणु का बम का आविष्कार किसने किया था? सबसे पहले परमाणु बम क्या है, न्यूक्लियर फिजन पर आधारित होता है, नाभिकीय विखंडन पर आधारित होता है। और यहाँ पे क्या देखते हैं, परमाणु बम का डिस्कवर किसने किया था? ऑटो हॉर्न ने किया था। मैडम क्यूरी, पीरे क्यूरी का योगदान रेडियो एक्टिविटी में है, इनका नोबेल प्राइज भी मिला था। ऑटो हॉर्न को इसमें क्या है, याद रखा जाता है कि परमाणु बम का उन्होंने आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जिसमें कि परमाणु शक्ति संयंत्र किस सिद्धांत पर कार्य करते हैं। तो परमाणु शक्ति संयंत्र मतलब न्यूक्लियर पावर प्लांट जो होते हैं बेसिकली नाभिकीय विखंडन पर आधारित होते हैं, जिसमें कि हमको एक महत्वपूर्ण बातें समझ में आती है, जिसमें कि हमको क्या करते हैं, श्रृंखला अभिक्रिया या चेन अभिक्रिया जो होती है इसमें होती है। और श्रृंखला अभिक्रिया के प्रत्येक चरण में तीन न्यूट्रॉन निकलते हैं। ये तीन न्यूट्रॉन को जब हम देखते हैं, ये तीन न्यूट्रॉन फिर से आके उस एटम को अटैक करेंगे और फिर से तीन न्यूट्रॉन निकलेगा, यानी कि प्रत्येक चरण में तीन तीन न्यूट्रॉन निकलेगा एक, उसके बाद ये फिर से अटैक आके जाएगा। तो एक कंटिन्यूअसली एक चलते रहता है रिदमिक तरीके से, श्रृंखलाबद्ध तरीके से, इसलिए श्रृंखला अभिक्रिया या चेन रिएक्शन कहते हैं। अब याद रखना इसके बारे में कि इसमें कौन-कौन सा आपका ये यूज किया जाता है ईंधन के तौर पे। एक है यूरेनियम, दूसरा है प्लूटोनियम, तीसरा है क्या है, अभी थोरियम बेस्ड टेक्नोलॉजी भी यूज की जाने लगी है, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखेंगे कि ये जो है बेसिकली क्या है, ईंधन है। तो किस पे आधारित होता है, विखंडन पर आधारित होता है, ठीक।
हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? हाइड्रोजन बम जस्ट फ्यूजन का उल्टा है, इसको हम कहते हैं संलयन, ठीक है, संलयन या फ्यूजन, ठीक है। यहाँ पे याद रखेंगे F U S I O N, fusion पर आधारित होता है, ठीक है। तो हाइड्रोजन बम जो है बहुत खतरनाक होता है। और यहाँ पे याद रखेंगे नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन जब हम दोनों देखते हैं, so this is the more powerful than this one, ठीक है, यानी कि फ्यूजन ज्यादा खतरनाक है फ्यूजन की तुलना में, ठीक। अब यहाँ पे देखते हैं क्या है, तत्वों को समस्थानिक कहा जाता है। आइसोटोप्स क्या होते हैं? आइसोटोप, ठीक है, या और आइसोबार, दो चीज होती है, समस्थानिक और समभारिक। यदि हम देखते हैं परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक जो है समान है, लेकिन भार जो है अलग-अलग है, भार अलग-अलग है, तो उस केस में हम क्या कहते हैं, परमाणु क्रमांक स्थान समान है, परमाणु क्रमांक समान है, तो उसे आइसोटोप या समस्थानिक कहते हैं। लेकिन यदि हम देखते हैं परमाणु क्रमांक जो है ये क्या होती है, ये भिन्न भिन्न होता है, अलग-अलग होता है, लेकिन परमाणु भार जो होती है ये समान होता है, तो उसे हम आइसोबार कहते हैं या समभारिक कहते हैं, ठीक है। तो परमाणु क्रमांक समान, भार अलग-अलग, तो समस्थानिक या आइसोटोप, और परमाणु क्रमांक जो है वो अलग-अलग है और परमाणु भार जो है समान है, तो आइसोबार या समभारिक। तो देखते हैं क्या कहा जाता है, इसमें न्यूट्रॉनों की संख्या समान हो, द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न नो, इसका परमाणु क्रमांक समान हो, उनकी द्रव्यमान संख्या भिन्न हो, ठीक है। एक ऑप्शन ये है, तो इसमें परमाणु क्रमांक समान है, उसका परमाणु भार या उस द्रव्यमान संख्या अलग-अलग है, तो ऑप्शन बी इसका क्या है, सही आंसर है, ठीक है। तो इस बाकी ऑप्शन को पढ़ने की जरूरत भी नहीं पड़नी चाहिए, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम कि किसी तत्व के समस्थानिकों के बीच अंतर किन की अलग संख्या की उपस्थिति के कारण होता है, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन और फोटॉन। तो यहाँ पे इसे देखिए कि यहाँ पे अगर हम देखते हैं प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन और फोटॉन में, तो यहाँ पे न्यूट्रॉन इसका सही आंसर है, ठीक है। तो यहाँ पे समस्थानिकों के बीच, आइसोटोप्स के बीच जो अंतर होता है इसी न्यूट्रॉन के कारण होता है। निम्नलिखित में से हाइड्रोजन का आइसोटोप नहीं है, तो हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप हैं, one H one, one H two और यहाँ पे देखते हैं वन एच थ्री, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम, ठीक है। तो यहाँ पे तीन इसके आइसोटोप हैं, होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे प्रोटियम, ड्यूटेरियम और यहाँ पे क्या देखते हैं, ट्राइटियम। तो ये बचा हुआ लास्ट जो ट्रांसियम है इसका रॉन्ग आंसर है, ठीक है। तो ये बातें याद रखेंगे, इसका आंसर डी होगा, ठीक। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कोबाल्ट 60, कोबाल्ट 60 जो है एक क्या है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। तो रेडियो एक्टिव एलिमेंट हो तो किसका जो है उसका उपयोग किया जा रहा है, कैंसर जैसे रोगों के लिए क्या है यूज किया जाता है। तो वो कौन से क्या उत्सर्जित करता है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट क्या है, गामा रेस का एमिशन करते हैं, याद रखना, option C right answer. Isotones क्या होते हैं, isotope, isobar, isotone, iso electronic, ये सब मैंने बताया हुआ था केमिस्ट्री के उस लेक्चर में, जाके यूट्यूब में अभी अवेलेबल है, एक बार जरूर देख लीजिएगा, आपका वो कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे देखते क्या है, कि आइसोटोन्स क्या होते हैं। आइसोटोन का सीधा सीधा उसका न्यूट्रॉन से संबंधित होता है, उसमें समान संख्या में क्या होते हैं, न्यूट्रॉन होते हैं। तो ऑप्शन सी इसका क्या है, राइट आंसर है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि भस्म वह है, यानी बेस क्या है। सभी जो प्रोटॉन देता है प्रोटॉन ग्रहण करता है, इलेक्ट्रॉन देता है, इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करता है। तो जो प्रोटॉन डोनर होता है वो क्या हो सकता है, एसिड होता है, और जो प्रोटॉन एक्सेप्ट करता है वो क्या करते हैं, उसे बेस कहते हैं। तो भस्म या क्षार जिसे कहते हैं, तो प्रोटॉन जो ग्रहण करता है, तो बी इसका राइट आंसर है। किसी एक सामान्य व्यक्ति के रक्त का पीएच कितना होता है, तो यहाँ पे ये एसिडिक है, देखो ये तो रॉन्ग आंसर है, ये भी एसिडिक है, रॉन्ग आंसर है। हल्का बेसिक होता है, तो ये तो बहुत ज्यादा बेसिक है, तो ऑप्शन सी 7.4 के आसपास जो है इसका माना जाता है। आप अकॉर्डिंगली आंसर कर सकते हैं। पीएच वैल्यू, ठीक, पीएच वैल्यू के बारे में कुछ बातें और भी जानेंगे। पीएच मूल्यांक क्या बताता है, निगेटिव से फोटो बनाने में काम में लाए जाने वाले रसायन की गुणवत्ता नो, किसी घोल में अम्लीय क्षारीय होने का मूल्यांक यस, भूकंप की तीव्रता नो, दूध की शुद्धता का मूल्यांक नो। तो देखो एसिडिक और बेसिक वाला ये टॉपिक भी मैंने कवर कराया हुआ है कि जो पीएच स्केल होता है चौदह रीडिंग होती है, उसमें सात जो होता है वो न्यूट्रल या उदासीन होता है, सात से नीचे होता है एसिडिक, और यहाँ पे सात से ज्यादा हो तो बेस होता है। ठीक है, तो याद रखना। तो अभी जैसे थोड़ी देर पहले हमने ब्लड का देखा था 7.4, तो हल्का क्या है, बेसिक है। ठीक, ये बात क्लियर हो गया। अब यहाँ पे देखते हैं कि जलीय विलयन की अम्लता के परीक्षण के लिए कौन सा उपकरण प्रयोग किया जाता है, हाइग्रोमीटर, एसिडोमीटर, पीएच मीटर या एमीटर। ठीक है, तो याद रखना इसमें कि एस पीएच मीटर जो होता है इसे या पीएच स्केल कह सकते हैं, जिसका डिस्कवर किसने किया था, सोरेनसन नाम के एक साइंटिस्ट ने किया था। ठीक है, ये सोरेनसन नाम भी एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, तो पीएच मीटर होता है। शुद्ध जल का पीएच कितना होता है, शुद्ध जल क्या उदासीन होता है। ठीक है, उदासीन है तो उसकी वैल्यू क्या होगी, सेवन होगी। तो option C is the right answer. ठीक, तो यहाँ पे देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि वे पदार्थ जलकर ऊष्मा प्रदान करते हैं, तो कौन ऊष्मा प्रदान करता है, कोयला। ठीक है, मतलब वो जो ज्वल कर ऊष्मा प्रदान करते हैं क्या कहलाते हैं कहा जा रहा है, कोयला, ज्वालक, ऊष्मादायक, या एक वर्ड में हम कॉमन तरीके से यूज करेंगे हम उसे फ्यूल कहेंगे। ठीक, निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरण प्रदूषण उत्पन्न करता है, डीजल, कोयला, हाइड्रोजन, केरोसिन। देखो ये सब क्या है, डीजल, कोयला और केरोसिन क्या है, ये ऑर्गेनिक सब्सटेंस है। ऑर्गेनिक सब्सटेंस जब भी जलेगा कार्बनिक पदार्थ तो कार्बन का एमिशन होगा, तो ये क्या प्रदूषण उत्पन्न तो करता है, तो कौन नहीं करता, हाइड्रोजन करता है, नहीं करता। और हाइड्रोजन को क्या कहा जाता है, भविष्य का ईंधन कहा जाता है, फ्यूल ऑफ फ्यूचर कहा जाता है। तो ये बातें याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं कि निम्नलिखित गैसों में कौन सी दहन पोषक है, आ, जो कंबशन फीडर है या कंबशन जो है यहाँ पे एलिमेंट है हम कह सकते हैं।
हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन। ठीक है, जलने में कौन सहायक है हम कह सकते हैं, तो आपको पता है कि ऑक्सीजन जो है जलने में सहायक है, बाकी नहीं है। ठीक है, हाइड्रोजन अपने आप में फ्यूल जरूर है, नाइट्रोजन को टायर्स में भरा भी जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो एक ग्रीन हाउस गैस है, लेकिन यहाँ पे जो ज्यादा सहायक है वो क्या है, ऑक्सीजन है। तो डी इसका राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन तत्व नहीं है? देखो ईंधन भी है और तत्व नहीं है। यूरेनियम क्या है, ईंधन है, थोरियम ईंधन है, रेडियम क्या है, ईंधन है, और यहाँ पे देखते हैं डी हीलियम तत्व तो है लेकिन वो ईंधन नहीं है। हीलियम क्या है, एक अक्रिय ये इनएक्टिव गैस है, इनएक्टिव एलिमेंट है। और बाकी सब क्या देखते हैं यहाँ पे, ये तो सब रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स हैं, और यहाँ पे रेडियो एक्टिव एलिमेंट का हमने देखा न्यूक्लियर पावर जनरेट करने के लिए यूज किया जाता है। ठीक, तो उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन जीवाश्म ईंधन नहीं है? ठीक है, क्या कौन कौन, देखो कोयला है क्योंकि कार्बनिक सब्सटेंस है, फॉसिल फ्यूल है, पेट्रोलियम भी है, जल गैस, ठीक है, CO plus S two होता है, ठीक है, यहाँ पे CO plus S two, तो कौन सा जीवाश्म ईंधन नहीं है ये पूछा गया है। तो यहाँ पे भी क्या है, कार्बन का सब्सटेंस आ गया। अब यहाँ पे देखो ऑप्शन सी क्या है, नाइट्रोजन है, तो यही इसका क्या है, राइट आंसर है। ठीक है, जो जीवाश्म ईंधन नहीं है। ये बात सभी क्लियर हो गई। इसके बाद देखते हैं सड़क की रोशनी में लैंपों में किसका उपयोग करते हैं, सोडियम लैंप यूज करते हैं जो पीला कलर जलता है, तो सोडियम, नियान, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, तो याद रखना सोडियम इसका राइट आंसर है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये वो क्वेश्चन है जो थोड़ी इजी टाइप के लग रहे होंगे लेकिन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक, जंग रहित लोहा बनाने में प्रयुक्त में प्रयोग महत्वपूर्ण धातु है एल्यूमिनियम, कार्बन, क्रोमियम और टिन। ठीक है, याद रखना जब यहाँ पे लोहा बनाने में हम देखते हैं लोहा में फिर कार्बन मिला देते हैं, उसके बाद क्या है उसमें हम क्रोमियम भी भविष्य मिला लेंगे, लेकिन जब क्या है जंग रहित बनाने में जो चीज यूज किया जाता है इसमें हम क्रोमियम मिला देते हैं, तो अब इसके बाद क्या है ये स्टेनलेस स्टील बन जाता है। ठीक, तो यहाँ पे जंग रहित जो है वो बन गया, तो क्रोमियम इसका सही आंसर है। निम्नलिखित में से विद्युत का सबसे अच्छा चालक कौन सा है? प्रीवियस क्लास में भी हमने देखा था, ये रिपीट हो गया है, एल्यूमिनियम, कॉपर, सिल्वर और गोल्ड। ठीक है, तो कॉपर याद रखना इसका, सॉरी जो है आपके देखते हैं सिल्वर सबसे अच्छा है, उसके बाद कॉपर है, उसके बाद एल्यूमिनियम है, याद रखेंगे इसे। तो इसमें ऑप्शन देखते हैं क्या है, सबसे अच्छा चालक क्या है, चांदी है। ठीक, इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें कि स्टेनलेस स्टील में से कौन सा तत्व सम्मिलित है। तो अभी हमने देखा, क्या देखते हैं कि यहाँ पे लाइक जैसे क्रोमियम, निकिल और लोहा है, उसके बाद लोहा, क्रोमियम और कार्बन है। तो यह भी हमने देखा आयरन प्लस इसमें कार्बन प्लस यहाँ पे आ, यहाँ पे ये होता है क्रोमियम। ठीक है, कुछ में निकिल की मात्रा भी थोड़ी होती है, याद रखना। तो ऑप्शन के हिसाब से अगर चले तो डी इसका राइट आंसर है। ठीक, निम्नलिखित में से कौन सा मिश्र धातु नहीं है? मिश्र धातु नहीं है तो यहाँ पे स्टील, पीतल, ब्रॉन्ज और कॉपर। तो याद रखना स्टील का तो हमने यहाँ पे देख लिया। इसके बाद देखते हैं पीतल, है ना, ब्रास है तो C U plus Z N होता है, और यहाँ पे ब्रॉन्ज है तो C U plus S N होता है, टीन होता है। तो ये भी क्या है, एलॉयस है, ठीक है। ब्रॉन्ज और ब्रॉस का मैंने कंसेप्ट भी बताया था, वो जो है, जो मिश्र धातु वाला टॉपिक जरूर देख लीजिएगा, वो आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो इसमें कौन सा मिश्र धातु नहीं है, डी इसका राइट आंसर है। कॉपर जो है मिश्र धातु नहीं है, एलिमेंट है। हाइड्रोजन की खोज किसके द्वारा की गई थी, चार्ल्स, उसके बाद देखते हैं कैवेंडिश के द्वारा, प्रिस्टले के द्वारा, बॉयल्स के द्वारा। तो याद रखना कैवेंडिश के द्वारा हाइड्रोजन का जो है खोज किया गया था। सभी जैविक यौगिकों का मूल तत्व क्या है? सभी जितने भी ऑर्गेनिक मैटर होते किससे मिलके बने होते हैं, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन या गंधक। याद रखना कार्बन, जिसमें भी लाइफ होती है ऑर्गेनिक मैटर कहलाएगा, और वो क्या है, कार्बन ही होगा। ऑर्गेनिक मतलब कार्बन ही होगा हंड्रेड परसेंट उसमें, ठीक है। याद रखना रात को पेड़ के नीचे सोने की सलाह नहीं दी जाती। क्यों नहीं दी जाती? कार्बन डाइऑक्साइड का मोचन होता है, ठीक है, या आ, कार्बन डाइऑक्साइड का मोचन होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड का होता है, और कम ऑक्सीजन का मोचन होता है, अधिक ऑक्सीजन का मोचन होता है, मतलब रिलीज किया जाता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड, क्योंकि यहाँ पता है पेड़ पौधे क्या होते हैं जनरली, क्या एटमॉस्फेरिक कार्बन CO2 को क्या है वो एब्जॉर्ब करते हैं, ऑक्सीजन रिलीज करते हैं, लेकिन पेड़ के नीचे सलाह नहीं दी जाती क्योंकि वहां पे कार्बन डाइऑक्साइड का जो है वहां पे लेवल जो है ज्यादा होता है, ठीक है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। प्रकाश रासायनिक धूम बनाने के समय में निम्नलिखित में कौन सी गैस उत्पन्न होता है, ठीक है, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ओजोन या मीथेन, ठीक है। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ठीक है, फोटोकेमिकल जो है धूम कोहरा, तो यहाँ पे कौन सा चीज यूज किया जाता है, हाइड्रोजन नहीं है। तो यहाँ पे याद रखेंगे नाइट्रोजन ऑक्साइड क्या क्या है, या नाइट्रोजन डाइऑक्साइड NOx आप लिख सकते हैं, या NO2 भी आप लिख सकते हैं, उसका जो है ये क्या है निकलता है, ठीक है, बनता है, तो इसलिए वो खतरनाक होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि ज्वालामुखी पर्वतों में निम्नलिखित में से कौन सी गैस निकलती है, which of the following gas is release from the volcanic mountains या इरप्शन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, क्लोरीन या सल्फर डाइऑक्साइड। तो याद रखना SO2 भी निकलता है और CO2 भी निकलता है, ठीक है। तो याद रखेंगे सल्फर डाइऑक्साइड गिवन ऑप्शन के हिसाब से आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पेट्रोल का मुख्य संगठक क्या है, उसके ऑक्टेन नंबर से पता चलता है। ये भी मैंने बताया हुआ लेक्चर्स में, आप अगर पढ़ेंगे तो समझ में आएगा, ठीक है। पेंटेन, ऑक्टेन, मीथेन या हेक्सेन, ऑक्टेन नंबर से याद रखेंगे उस पेट्रोल का जो है वो प्रमुख संगठक है, उसके आधार पर उसकी क्वालिटी भी हम जान सकते हैं। प्राकृतिक गैस का मुख्य क्या है, अवयव क्या है, प्राकृतिक गैस में मीथेन मुख्य अवयव होता है, तो option A is the right answer. बाकी ऑप्शन को पढ़ने की जरूरत नहीं है। इसमें इथेन, ब्यूटेन वगैरह कुछ कुछ भी होते हैं, लेकिन उनकी मात्रा बहुत कम होती है, और हाइड्रोजन तो होता नहीं है, तो यहाँ पे मीथेन इसका राइट आंसर है। प्रथम विश्व युद्ध में किस रासायनिक आयुध के रूप में गैस का प्रयोग किया गया था, कौन से केमिकल का यूज किया गया था, कार्बन मोनोऑक्साइड, हाइड्रोजन साइनाइड मस्टर्ड गैस या भाप अंगार गैस। तो याद रखना यहाँ पे मस्टर्ड गैस का जो है यूज किया गया था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय में भी कुछ कुछ यूज किया गया था। मैं सेशन के दौरान सब चीजें बताया हूं, उस लेक्चर को जरूर देख लीजिए आप। सिरके में कौन सा अम्ल होता है? एसिटिक अम्ल, मैलिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल या टार्टरिक अम्ल? इमली में टार्टरिक अम्ल होता है, लेमन में क्या होता है आपका साइट्रिक अम्ल होता है, और सिरका में भी क्या होता है, यही साइट्रिक अम्ल होता है। एप्पल में क्या आप देखते हैं, सॉरी यहाँ पे एसिटिक अम्ल जो होता है इसका राइट आंसर है एसिटिक अम्ल जो होता है सिरका में होता है। लेमन में क्या है आपका जो है साइट्रिक अम्ल होता है। एप्पल में होता है मैलिक एसिड होता है। एप्पल भी शुरुआती जब एप्पल नहीं पका होता तो खट्टापन आता है, तो वो मैलिक एसिड के कारण होता है। तो इसका ऑप्शन क्या है, सही आंसर क्या है, एसिटिक अम्ल। ठीक है, फलों का मधुर स्वाद किसके कारण होता है? राइबोस, लैक्टोज, फ्रक्टोज और माल्टोज। सभी क्या है आपके देखते हैं सभी लाइक स्टार्च का पार्ट है, लेकिन जब देखते हैं जो मीठापन होता है तो फ्रक्टोज के कारण जो है वो मीठापन होता है। ठीक है, यहाँ पे याद रखेंगे। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन में लाइक इतना ही क्वेश्चन आज हम देखते हैं, ठीक है, जिसमें कि हम SSC, CGL और CHSL के हिसाब से आपके जो जीएस पेपर होता है या जिसमें कि आपका जीके करंट अफेयर्स वाला पार्ट होता है, उसमें साइंस के कुछ हमने क्वेश्चन, जिसमें कि बायो के कुछ क्वेश्चन, कुछ हमने केमिस्ट्री, कुछ फिजिक्स का पार्ट देखा। आई होप आपको कुछ हेल्प जरूर हुई होगी। आपके एग्जाम जो है काफी करीब है। Wish you all the best for your exam. और किसी प्रकार का सेशन में डाउट है तो डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में पूछिए, I will answer you. Thank you so much, have a nice day.